बॉलीवुड की तरफ से काफी समय बाद एक अच्छी रोम कॉम मूवी हमें देखने के लिए मिली, मतलब कि रोमांटिक कॉमेडी, और जब इसमें ड्रामा ऐड होता है तब इस फिल्म का जो लेवल है वो ज्यादा एडवांस हो जाता है। मैं बात करने वाला हूं tu jhoothi main makkaar। मैं मक्कार नहीं, जो Ranbir Kapoor ने कैरेक्टर प्ले किया है मिक्की, वो शायद मक्कार है या फिर झूठी है टीनी, वो देखने के लायक होगा क्योंकि Shraddha Kapoor ने जो रोल प्ले किया है वो है टीनी नाम का। अब दोस्तों बेसिकली ये कहानी स्टार्ट तो होती है टीनी और मिक्की की कहानी से, बट दोस्तों जब एंड होती है तब बात फैमिली की आ जाती है, और जब भी फैमिली की बात आती है हम इंडियंस जो है काफी ज्यादा इमोशनल हो जाते हैं। तो सच कहूं तो ये एक फिल्म जो है रोमांटिक ड्रामा कॉमेडी मूवी है जिसमें फैमिली के एलिमेंट्स को भी ऐड किया गया है। अब बात करते हैं इसकी स्टोरी के ऊपर। देखो अगर मैंने आपको स्टोरी के ऊपर बता दिया तो जो भी स्टोरी में ट्विस्ट और टर्न्स है वो बहुत ज्यादा रिवील हो जाएंगे, तो मैं बहुत ज्यादा तो आपको नहीं बता सकता हूं, बट अगर मैं शॉर्ट में बताऊं आपको घुमा फिरा के, तो आप जानते हैं जब कद्दू को कटना होता है तो चाकू को उस पर गिरना होता है, पर दोस्तों चाकू कौन गिराता है वो तो देखने लायक होगा ना। पर दोस्तों कभी कभी ऐसा कुछ होता है जब कद्दू है चाकू के ऊपर गिर जाता है, पर दोस्तों जब भी किसी का कटता है ना दर्द होता है, और अपना कटे तो ज्यादा दर्द होता है। तो बेसिकली इसमें मैं बताऊं तो मिकी का कटता है और क्यों कटता है, क्या उस कटने से वो बच पाता है, वो आपको इस मूवी में देखने के लिए पड़ेगा। देखो कटता तो सबका है, मेरा भी कटा है, आपका भी कटा होगा, जिसका कटा है कमेंट में जरूर बताएगा कि हाँ मेरा भी कटा है। देखो अगर मैं बात करूं इस मूवी के बारे में तो बेसिकली अगर हम बात करें इस मूवी की स्टोरी, तो स्टोरी सच कहूं तो जितना हमने ट्रेलर देख के एक्सपेक्ट किया था उससे ज्यादा है भाई इस फिल्म के अंदर। अगर मैं बात करूं इस फिल्म में एक्टर्स की एक्टिंग, तो भाई Ranbir Kapoor बाबा ये लेवल होती है एक्टिंग की, और सच कहूं तो शाहरुख खान के बाद अगर रोमांस में कोई बंदा लगता है हिट तो वो है Ranbir Kapoor. लिटरली Ranbir Kapoor ने भैया इस रोल में कहर ढाया है पूरा। अगर मैं बात करूं Shraddha Kapoor की, तो देखो Shraddha Kapoor तो हमें ऐसी देखने के लिए मिली जिस तरह से आज तक वो देखने के लिए कभी नहीं मिली। मतलब उनका जो इस मूवी के पूरा का पूरा जो अवतार है वो बोल्ड ही नजर आया है, मतलब वो बिकिनी में ज्यादा नजर आई है, बाकी मेरे को लगता है नॉर्मल क्लॉथ में बहुत कम नजर आई है। और सबसे बड़ी पॉइंट जो है भैया इस फिल्म के अंदर वो है इसकी पप्पियां। जी हाँ दोस्तों, जितनी इसमें झप्पियां नहीं है उससे ज्यादा तो इसमें पप्पियां हैं। और अगर मैं बताऊं इस फिल्म को फैमिली के साथ आप तभी देख सकते हैं जब अपनी फैमिली में, मतलब वो कुछ लड़के होते हैं ना जो अपनी फैमिली में मिला देते हैं गर्लफ्रेंड्स को, तो अगर आपकी फैमिली इस टाइप की है तो आप इस फिल्म को पूरी तरीके से एंजॉय कर सकते हैं फैमिली के साथ। और अगर आप थोड़े बंधे बंधे से हैं अपने फैमिली से तो प्लीज फैमिली के साथ इस मूवी को देखने मत जाना, नहीं तो बार बार वो जब भी वो सीन आएंगे, क्योंकि हर 10-15 मिनट में भैया किस हो रहा है, और जब भी वो सीन आएंगे तो आपके पेरेंट्स आपको देखेंगे और आप उनको देखेंगे, भाई वो बोलेंगे कि भैया देखो तो हम घर में देखेंगे, और फिर कौन किसको देखेगा वो देखने लायक होगा। देखो ये फिल्म की बात अगर देखने से याद आया कि ये फिल्म की लेंथ ना थोड़ी सी ज्यादा है, लगभग 2 घंटे 45 मिनट की मूवी है। एक रोमकॉम मूवी को 2 घंटे 45 मिनट तक ले जाना मुझे लगता है थोड़ा ज्यादा हो गया। जिस तरह से इस फिल्म के अंदर गाने भी डाले गए हैं, दो गाने तो अच्छे लगते हैं बट अदर जो गाने हैं वो अच्छे भी नहीं लगते हैं, और सच कहूं तो मतलब उनकी भी लेंथ जो है मुझे लगता है काटी जा सकती थी, और फिल्म से भी कुछ कुछ जो पॉइंट्स है वो निकाले जा सकते थे, और वो निकलते तो यह फिल्म भाई एक सुपर डुपर हिट फिल्म बन जाती, मतलब लिटरली देखने के मामले से। वैसे मैं बताऊं तो ये फिल्म जो है बॉक्स ऑफिस के अंदर कलेक्शन करने वाली है, मैं लिख के देख सकता हूं, और मुझे लगता है ये एक अच्छी हिट फिल्म बनेगी। अगर मैं बात करूं इसमें और भी जो कैरेक्टर्स ऐड थे, अगर मैं बात करूं अनुभव बसी के बारे में, तो भैया बसी का इसमें डेब्यू हुआ, और सच कहूं तो बसी ने खुद को बिल्कुल भी चेंज ना करके बहुत अच्छा काम किया। लिटरली उन्होंने जो एक अपना एलिमेंट डाला है और अपने तरीके से डाला है वो इस मूवी को काफी ज्यादा अच्छा बनाता है, और उम्मीद करेंगे कि बसी को हम आगे भी अच्छी अच्छी फिल्मों में देखते रहे, क्योंकि भैया ऐसा लगा नहीं कि कॉमेडियन परफॉर्म कर रहा है, ऐसा लगा कि भाई एक अच्छा मजा हुआ एक्टर परफॉर्म कर रहा है। ये टैलेंट तो भैया हम बसी के बारे में जानते ही नहीं थे। उनके साथ साथ भैया डिम्पल कपाड़िया जो थी वो भी इस मूवी के अंदर देखने के लिए मिली और दो कैमियो देखने के लिए मिले जो कि इस फिल्म के अंदर काफी अच्छा ट्विस्ट पैदा करते हैं। देखो इससे पहले बातें तो चल रही थी कि कार्तिक आर्यन का कैमियो हमें देखने के लिए मिलेगा, बट दोस्तों कार्तिक आर्यन का कैमियो देखने के लिए तो मिलने वाला है, बट साथ ही साथ नुसरत भी जो है हमें इस फिल्म के अंदर कैमियो देखने के लिए मिलेगा और लगभग 10 मिनट का इन दोनों का कैमियो रहता है, जो कि सच कहूं फिल्म में काफी अच्छा एक एक्स फैक्टर प्रदान मतलब मैं क्या कह दूं उसको डालने की कोशिश करता है और सच कहूं तो वो इंपैक्टफुल भी लगता है। देखो ओवरऑल फिल्म की अगर हम बात करें तो एक अच्छी कॉमेडी या फिर मैं सच कहूं एक अच्छा कॉमेडी होने के साथ साथ इस फिल्म के अंदर जो लेंथ जिस तरह से आगे बढ़ती जाती है यह फिल्म उतनी ही ज्यादा लोगों को ग्रिप करती जाती है। क्योंकि दोस्तों स्टार्टिंग में तो आपको दिखाया गया है Ranbir Kapoor और श्रद्धा कपूर की स्टोरी, पर दोस्तों वो स्टोरी किस तरह से टूटती है और फिर आगे बाद में आके जुड़ती है और उसमें फिर जब फैमिली जुड़ती है वो इस फिल्म को काफी ज्यादा बेहतरीन बनाता है और लोगों को कनेक्ट कर जाता है। मतलब फैमिली के साथ अगर आप जाएंगे तो ये तो गारंटी है कि लास्ट लास्ट तक आप बच जाएंगे, क्योंकि दोस्तों ये एक फैमिली मूवी भी है जिसमें हमें प्यार का जो है मतलब कह दो इमोशंस का जो है कद्र करना भी थोड़ा सिखाया गया है। फिल्म साथ ही साथ और भी मैसेजेस देती है कि किस तरह से अगर आपका कट जाए तो आपको भैया उस पर फोकस नहीं करना है, फोकस करना है कि किस तरह से आगे इस कटे को सिला जा सके या फिर आगे कहीं जोड़ा जा सके। ओवरऑल देखो भैया ये जो मूवी है एक बेहतरीन कॉमेडी, बेहतरीन डायलॉग्स है इस फिल्म में, बेहतरीन फैमिली ड्रामा है इस फिल्म में, बेहतरीन रोमांस है, बस थोड़ा किस ज्यादा है, मतलब जो बोल्डनेस है वो इस फिल्म में ज्यादा आपको देखने को मिलेगी। तो अगर आप कंफर्टेबल है उस बोल्डनेस से भैया गर्लफ्रेंड के साथ तो आप बिल्कुल फ्रीली जा सकते हो और दोनों ही आप बहुत ज्यादा एंजॉय करने वाले हैं। मैं जिस एंजॉय की बात कर रहा हूं वो एंजॉय नहीं भैया, आप मूवी एंजॉय करने वाले हैं और वो जो एंजॉयमेंट है वो बाद में आप कभी कर लीजिएगा। बट दोस्तों इस फिल्म को मुझे लगता है वन टाइम वॉच तो होने वाली है और साथ ही साथ इसको आप दोबारा भी रिपीट में देखने के दम रख सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ये फिल्म आपको बोर नहीं करेगी। इसमें कॉमेडी एलिमेंट जो है वो काफी ज्यादा हद तक डाले गए हैं। ओवरऑल इस फिल्म को मैं अगर रेटिंग्स के बारे में बात करूं तो मैं देना चाहूंगा इस फिल्म को 5 में से 3.5 रेटिंग। एक बार इस फिल्म को जरूर देखिएगा और थिएटर में देखने का मजा आएगा। और श्रद्धा कपूर के आप फैन है तो मैं तो भाई बोलूंगा कि थिएटर में ही जाके उनका ये बोल्ड अवतार देखिए, क्योंकि छोटे स्क्रीन में देखने में मजा नहीं आएगा, बड़ी स्क्रीन में ज्यादा आएगा। और Ranbir Kapoor के लिए भाई उनके लिए तो लड़कियां वैसे भी पागल है। और लड़कियों सुन लो यार, अगर आप ये वीडियो यहां तक पहुंच गए हो तो प्लीज इस फिल्म को जाके थिएटर में देखो। Ranbir Kapoor भी किसी से कम नहीं लग रहे हैं, मतलब दोनों ही बहुत ज्यादा बोल्ड लग रहे हैं और बहुत ही ज्यादा अच्छे लग रहे हैं। देखो इस फिल्म को जरूर देखना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।